नमस्कार। आपके बीए थर्ड सेमेस्टर में टोटल सिक्स ड्रामास प्रेस्क्राइब्ड हैं, जिनमें से तीन ड्रामा मैंने पूरे अपलोड किए हैं। ओथेलो पूरा अपलोड किया है, आर्म्स एंड द मैन और शी स्टूप्स टू कंकर, और उन पर क्वेश्चंस भी अपलोड कर चुकी हूँ। मर्डर इन द कैथेड्रल की समरी और क्वेश्चंस अपलोड की कर चुकी हूँ। द प्राइस की समरी और क्वेश्चंस अपलोड कर चुकी हूँ। इनको जब भी वक्त मिलेगा मैं डिटेल में भी अपलोड करूँगी। और द आज जो वीडियो होगा वो the Street Car Named Desire पर है, और मैं इस पर भी आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें अपलोड कर दे रही हूँ, जिसमें आज हम इसके characters देखते हैं और जो इम्पोर्टेंट places के नाम दिए हुए हैं उन पर अक्सर सवाल पूछ लिए जाते हैं। कुछ games का इसमें रेफरेंस है तो हम इस वीडियो में ही उन games पर भी बात करेंगे। और जब भी वक्त मिलेगा मैं ये ड्रामा भी डिटेल में अपलोड करूँगी। तब तक आप क्योंकि आपके एग्ज़ाम पास में हैं तो मैं कुछ क्वेश्चंस और इम्पोर्टेंट चीज़ें आपके लिए अपलोड कर देती हूँ। तो सबसे पहले हम पर्सन्स देखते हैं, यानी कि इस ड्रामा के characters, जिसमें सबसे पहले है ब्लांच ड्यूबॉय। थोड़ी सी स्पेलिंग अलग है और आपको याद रखनी है ये spelling. She is a sensitive and cultured woman of about thirty. वो एक मतलब संवेदनशील और मतलब कल्चर्ड सभ्य महिला है, संस्कृत महिला है और लगभग तीस साल की। She hails from a decayed aristocratic family. वो एक ऐसे संभ्रांत परिवार से आती है जो जिसका पतन हो चुका है। Her loss of the family estate called Bellerive, यानी वो लोग खो बैठते हैं अपना जो उनका हेरिडिटरी प्रॉपर्टी है जो उनको विरासत में मिला था Bellerive, which is French for beautiful dream. और बेलेरीव का मतलब है ब्यूटीफुल ड्रीम, यानी ये फ्रेंच वर्ड है जिसका मतलब है beautiful dream. Of her husband and Alan Gray who committed suicide on her knowing him to be a homosexual. तो ये जो फिर क्या होता है कि वो अपने हस्बैंड को भी खो देती है जिसने कि सुसाइड कर लिया था उसके हस्बैंड ने, एलन ग्रे ने। और ज क्यों किया था? क्योंकि ब्लांच ड्यूबॉय को पता चल गया था कि वो होमोसेक्सुअल है। Of her reputation by being promiscuous and of her job for seduction of a boy student of hers as an English teacher all force her to seek refuge in a lower class two room flat with her sister Stella and brother-in-law Stanley Kowalski living in Elysian Fields in the city of New Orleans. ये पूरा इतना बड़ा एक <laughs> सेंटेंस है, यहाँ से शुरू हुआ और न्यू ऑरलियंस पर ख़त्म हुआ। तो मतलब जो ब्लांस है उसने बहुत कुछ खो दिया है। बेलेरीव जो उनकी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी वो खो दी है। और अपने पति को खो दिया, अपनी नौकरी खो दी, और अब उसको अपनी बहन और बहनोई के साथ रहने को आना पड़ा है। तो आप इसके एक एक शब्द का अगर मीनिंग देखें तो मैं यहाँ तक आपको एक एक वर्ड का बता चुकी थी कि उसके पति ने यहाँ सुसाइड कर ली थी क्योंकि उसको मालूम चल गया था कि वो होमोसेक्सुअल है। ऑफ हर रेप्यूटेशन, और उसकी जो रेप्यूटेशन है वो भी ख़राब की हो जाती है बाय बीइंग प्रोमिस्क्यूअस, क्योंकि उसकी प्रवृत्ति ऐसी है। प्रोमिस्क्यूअस का मतलब होता है कि इनडिस्क्रिमिनेशन, इनडिस्क्रिमिनेटरी रूप से ज़्यादा मिलना जुलना, यानी मिश्रित मिक्स जो प्रवृत्तियाँ होती हैं उस तरीके की हैं उसकी प्रवृत्तियाँ, तो रेपुटेशन उसकी चली जाती है। एंड ऑफ हर जॉब, और उसकी नौकरी क्यों जाती है? For seduction of a boy student of hers, क्योंकि ऐसा इसमें देखने को मिलता है कि उसके अपने बॉय स्टूडेंट से रिलेशन थे। As an English teacher all force her to seek refuge, ये भी इंग्लिश टीचर रही हैं। अब भाई ये तो इन्होंने नाम बदनाम कर दिया इंग्लिश टीचर्स का। Of lower class two room flat, अच्छा फिर क्या होता है कि भाई वहाँ से नौकरी से तो ये निकाल दी गई और फिर क्या होता है ऑल फोर्स हर, ये सारी परिस्थितियाँ उनको मजबूर करती हैं टू सीक रिफ्यूज, माने शरण लेने के लिए इन अ लोअर क्लास, यानी निम्न स्तर के टू रूम फ्लैट, दो रूम कमरे के फ्लैट में विद हर सिस्टर स्टेला। तो इनका स्टेला का नाम याद रखना है कि अपनी बहन Stella and brother in law Stanley Kowalski, इनका भी नाम याद रखना है। लिविंग इन एलिशियन फील्ड्स, कहाँ रहते हैं? एलिशियन फील्ड्स में, ये जगह आपको याद रखनी है। In the city of New Orleans, यानी न्यू ऑरलियंस शहर में। The two room dwelling is full of violence, ये दो कमरों का जो घर है फुल ऑफ वायलेंस, हिंसा से भरा हुआ है। Her aristocratic pretensions and illusions are systematically stripped away there by her relentless brother in law. अब ये जो इनकी इल्यूजन्स थी कि भाई हम अरिस्टोक्रेटिक फैमिली को बिलोंग करते हैं, बड़ी फैमिली को, धनवान फैमिली को बिलोंग करते हैं, तो वो सारी इल्यूजन्स इनकी यहाँ ख़त्म हो जाती हैं जब वो अपने बहन और बहनोई को यहाँ देखती हैं और ये उन्हीं के द्वारा ये सब ख़त्म किया जाता है उनकी इल्यूजन्स को। She progressively loses her sense of balance both physically and mentally, और इनका मेंटल बैलेंस और फिजिकल बैलेंस धीरे धीरे ख़त्म हो जाता है। She becomes completely insane, वो पूरी तरीके से पागल हो जाती है। After her brother in law rapes her, जब उसका ये जो बहनोई है उसके साथ ज़्यादती करता है। When his wife Stella is in the hospital, जब उनकी वाइफ जो स्टेला है वो हॉस्पिटल में होती है। फॉर डिलीवरिंग हर बेब, यानी वो उसके बच्चा पैदा हो रहा होता है स्टेला के, और घर पर केवल बहनोई होता है और ये ब्लांच ड्यूबॉय होती हैं।
तो उनमें झगड़ा हो जाता है और झगड़े के अंत जब होता है तो वो उनके जीजा ज़्यादती करते हैं उनके साथ। She is committed to a lunatic asylum by her brother in law and sister Stella. फिर उनको ल्यूनेटिक असाइलम यानी पागल खाने भेज दिया जाता है उनके बहन और बहनोई के द्वारा। तो ये तो हैं मेन कैरेक्टर यानी ब्लांस ड्यूबॉय। और फिर देखते हैं दूसरा कैरेक्टर जो इस ड्रामा में है, स्टेला कोवाल्स्की, यानी ब्लांस ड्यूबॉय की छोटी बहन। She is the younger sister of Blanche. वो छोटी बहन है ब्लांच की। She is about twenty five years old. वो लगभग पच्चीस साल की है। She has run away from her home. वो अपने घर से भागी है। एंड मैरिड स्टैनले कोवाल्स्की, और उन्होंने स्टैनले कोवाल्स्की से शादी की है। Who is below her social class, जो उनके सामाजिक स्तर से नीचे है। She loves her brutal husband, उसका हस्बैंड निर्दयी है लेकिन फिर भी वो उसे प्यार करती है। And she does not cherish any illusions about herself, और उसके मन में अपने बारे में कोई भी भ्रम नहीं है, जैसा कि ब्लांच के मन में है कि भाई हम बहुत बड़ी फैमिली को बिलोंग करते हैं, एरिस्टोक्रेटिक फैमिली को बिलोंग करते हैं, ऐसी कोई इल्यूजन्स स्टेला के मन में नहीं है। And her life is a seedy suburb of New Orleans, और उसकी जो ज़िंदगी है वो एक सामान्य सी ज़िंदगी है न्यू ऑरलियंस के लोगों की जैसी है वहाँ पर। She is very practical, वो बहुत व्यावहारिक है। एंड डाउन टू अर्थ, और डाउन टू अर्थ का मतलब होता है जो बहुत विनम्र होते हैं। इन हर अप्रोच, यानी अपने व्यवहार में, अपने दृष्टिकोण में। And she is a contrast to Blanche in this, और इस मामले में वो ब्लांच के जस्ट उलट है, यानी कंट्रास्ट है। She as the play opens, जब ये नाटक शुरू होता है, she is pregnant and expecting her baby, तो वो प्रेग्नेंट है और उसके बच्चा होने वाला है। She is very warm and affectionate towards her sister Blanche, तो वो अपनी बहन ब्लांच के प्रति बहुत वफादार है, बहुत प्रेम से उसे मिलती है। बट when she learns, लेकिन जब उसको ये पता चलता है that her husband Stanley has raped Blanche, कि उसके पति स्टेनले ने ब्लांच के साथ ज़्यादती की है, she follows the line of least resistance and perhaps, तो वो जिस रास्ते पर चलती है वो लीस्ट रेजिस्टेंस यानी कम से कम रेजिस्टेंस का है, प्रतिरोध, रेजिस्टेंस माने प्रतिरोध होता है, तो कम से कम प्रतिरोध वो करती है। एंड परहैप्स और शायद हेल्पलेसली यानी असहाय भाव से, क्योंकि और कुछ वो कर नहीं सकती, इसलिए assents to her husband's stand, वो अपने पति का जो स्टैंड है, वो जो कह रहा है उसमें ही उसकी सहमति देती है कि अपने हस्बैंड की ही हाँ में हाँ मिलाती है to commit Blanche to the asylum कि भाई ये जो ब्लांश है वो पागल हो गई है और उसको पागल खाने भेज दो। तो और कुछ क्योंकि इसके हाथ में नहीं है अपने हस्बैंड की हाँ में हाँ मिलाने के तो वही करती है वो। फिर तीसरा कैरेक्टर इससे अभी आप परिचित ही हो चुके हैं, ये स्टैनले कोवाल्स्की, ये पति है स्टेला का। Stanley Kowalski is Stella's husband तो स्टैनले कोवाल्स्की स्टेला का पति है he is Polish by origin ये आपको याद रखना है कि वो पोलैंड का निवासी है। पोलिश बाय ओरिजिन मतलब जन्म से वो पोलैंड का निवासी है। बट ही कंसिडर्स लेकिन वो ये मानता है कंसिडर्स that derogatory कि उसके लिए ये कहना, उसको पोलैंड का निवासी कहना डेरोगेटरी है इंसल्टिंग है and claims himself to be cent percent American और वो ये कहता है कि मैं तो हंड्रेड परसेंट यानी अमेरिकन हूँ और मुझे कोई पोलैंड वासी ना बोले। He is an ex serviceman who has served in the engineer corps of the army तो वो एक एक्स सर्विसमैन है, यानी रिटायर्ड है आर्मी से और उसने आर्मी में इंजीनियर का काम किया है। But now he is a civilian working for an industrial concern in New Orleans लेकिन अब वो uh, फौजी नहीं है, अब तो वो सिविलियन है और न्यू ऑरलियंस में एक इंडस्ट्रियल कंसर्न यानी एक व्यापारिक फर्म के लिए काम कर रहा है। He is brutal वो निर्दयी है एंड इनसेंसिटिव और बहुत मतलब संवेदनाहीन है बट विरल विरल क्या होता है? मैस्कुलिनिटी होती है, यानी एक पुरुष है तो उसके अंदर मर्दानगी होनी चाहिए तो वो उस तरीके का है मतलब जिनको अपनी मर्दानगी पे बड़ा नाज होता है तो उस तरीके का है कि मैं एक मर्द हूँ। और मर्द जो इस तरीके का व्यक्ति होता है उसका विश्वास इस बात में होता है कि औरतें उनके नीचे रहनी चाहिए, दबके रहनी चाहिए, यानी उनसे ऊपर नहीं हो सकती। तो उस तरीके का व्यक्ति है, यानी औरतें समान है आदमी के, ये बात उसको बर्दाश्त नहीं है ना। तो विरल वो मर्दानगी पे नाज करने वाला व्यक्ति है। He relentlessly tears away the veils of illusion of his visiting sister-in-law Blanche. तो वो लगातार मतलब जो इल्यूजन्स हैं उसकी सिस्टर इन लॉ ब्लांश के कि भाई हम बहुत बड़ी फैमिली को बिलोंग करते हैं और हाँ, ये तो जो निम्न स्तर का है मतलब है ही क्या, मैकेनिक है एक और पोलैंड का निवासी है और कहाँ हम कहाँ ये, तो ये जो इल्यूजन्स हैं इनको वो रिलेंटलेसली मतलब लगातार टीयर्स अवे मतलब फाड़ता रहता है, मिथक जो उसके मन में है उनको तोड़ता रहता है।
जो इसकी विजिटिंग सिस्टर इन लॉ यानी साली है ये Blanche. He ruins the chances of her marrying Mitch. वो चांसेस को रुइन कर देता है, मतलब ख़त्म कर देता है कि एक अपॉर्चुनिटी है उसके पास मिच से शादी करने की, तो उस चांस को ख़त्म कर देता है। और मिच कौन है? His friend, उसका दोस्त है, एंड कलीग, और उसके साथ काम करने वाला है, सहकर्मी है, both in the army and now in the industrial concern where he works. तो मिच ने और स्टैनले ने दोनों ने पहले आर्मी में काम किया था, वहाँ भी साथ थे, और अब यहाँ जहाँ इंडस्ट्रियल कंसर्न में काम कर रहे हैं वहाँ भी ये दोनों साथ में काम करते हैं और दोनों दोस्त हैं। तो ब्लांश और मिच में थोड़ा सा रिलेशनशिप डेवलप होने लगता है, लेकिन ये इसको समाप्त कर देता है, डिस्ट्रॉय कर देता है। He alternately brutalises and adores his wife Stella. तो कभी तो वो अपनी वाइफ स्टेला के साथ बहुत अच्छा व्यवहार करता है, कभी उसके साथ निर्दयता का व्यवहार करता है। He settles his score with his sister in law Blanche by raping her when Stella is in the hospital giving birth to their baby. He settles his score मतलब वो अपना हिसाब बराबर करता है with his sister in law, अपनी साली ब्लांच से, बाय रेपिंग हर, उसके साथ ज़्यादती करके, when Stella is in hospital, जबकि स्टेला हॉस्पिटल में होती है, अपने बच्चे को जन्म दे रही होती है। Adding insult to injury, he commits his more sinned against than sinning sister in law to the asylum by making his wife Stella consent to his scheme. अब एडिंग इंसल्ट टू इंजरी मतलब पहले तो चोट पहुंचा चुका है, उसको साथ ज़्यादती कर चुका है, अब उसको और अपमानित करता है और फिर क्या कहता है, ही कमिट्स हिज मतलब more sinned against than sinning, यानी इसका पाप उतना नहीं था ब्लांश का, उसके साथ ज़्यादा अपराध हुए, यानी उसने जो भी किया है पहले, जैसे उसके अपने स्टूडेंट के साथ संबंध जुड़े हैं या जो भी रहा है, लेकिन उसके खुद के साथ ज़्यादा ज़्यादती हुई। More sinned against than sinning का मतलब ये होता है कि जितना पाप आपने किया उसके उससे ज़्यादा पाप आपके साथ किए गए, उससे ज़्यादा ज़्यादतियाँ आपके साथ किए गई। तो ये उसकी सिस्टर इन लॉ ब्लांच के साथ, साली के साथ बहुत ज़्यादती होती है और उसको टू एसाइलम, पागल खाने भेज देता है by making his wife Stella consent, यानी अपनी पत्नी स्टेला को वो बाध्य करता है कि वो भी अपनी अनुमति देती है टू his scheme, उसकी योजना में। ठीक है, ये तो हुए, ये तीनों मेन characters हैं, है ना, ब्लांश, स्टेला और स्टैनले। याद रखने हैं, <laughs> जवान लड़खड़ा जाती है इनके नाम बोलने में, ब्लांश ड्यूबॉय, स्टेला कोवाल्स्की, स्टेनले कोवाल्स्की, है ना। हम तो सीमा, गीता, रीता, महेंद्र और सुरेंद्र ये नाम बोलने के आदी हैं, तो ये नाम याद रखने में थोड़ा सा दिक्कत तो होती है, लेकिन बेटा आपको एग्जाम देना है तो याद रखने पड़ेंगे। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर है हेरोल्ड मिशेल, और इसको मिच बोलते हैं, है ना। ये वही बंदा है जिसके साथ ब्लांश ड्यूबॉय के थोड़े से रिलेशंस डेवलप हुए थे, प्यार का अंकुर फूटा था, लेकिन स्टैनले ने सब कबाड़ा कर दिया।
तो he is a close friend and colleague of Stanley वो स्टैनले का घनिष्ठ मित्र है और सहकर्मी है। He has served in the same regiment as Stanley तो स्टैनले वाली रेजिमेंट में ही सेना की टुकड़ी में उसने भी काम किया था। He is one of the poker and bowling buddies of Stanley तो ये लोग पोकर और बॉलिंग करते हैं मतलब साथ में खेलते हैं स्टैनले और Mitch. He becomes smitten with Blanche and first wants to marry her और uh, वो ब्लांच से प्रभावित होता है, यानी uh, उसकी तरफ़ आकर्षित होता है और उससे शादी करना चाहता है। But when Stanley informs him about her past लेकिन जब स्टैनले उसको उसके अतीत के बारे में बताता है, ब्लांच के अतीत के बारे में जब स्टैनले मिच को बता देता है he spurns her through though he tries in vain to have sex with her तो वो उसको मतलब दूर कर देता है मतलब शादी नहीं करना चाहता, लेकिन फ़िज़िकल रिलेशंस बनाना चाहता है and is driven out by her unceremoniously on knowing his true intentions अब ब्लांच को जब उसकी सच्ची इंटेंशंस पता चलती हैं कि सिर्फ़ वो फ़िज़िकल रिलेशंस बनाना चाहता है, शादी नहीं करना चाहता तो फिर वो भी उसको दूर कर देती है अपने आप से। He suffers from a mother fixation वो मतलब मदर फिक्सेशन से सफ़र करता है का मतलब है वो अपनी माँ से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा प्यार करता है। एक इडिपस कॉम्प्लेक्स होता है साइकोलॉजी में एक टर्म है कि हर बेटा माँ से प्यार करता है है ना? आपने देखा होगा कि बेटियाँ पिता से ज़्यादा अटैच्ड होती हैं बेटे माँ से ज़्यादा अटैच्ड होते हैं। लेकिन एक जब ज़रूरत से ज़्यादा अटैच्ड होता है है ना? तो फिर वो मदर फिक्सेशन कहलाता है है ना? तो उस टाइप का उसका मदर फिक्सेशन है, यानी एक एक मेंटल बीमारी है ये। इन द एंड अंत में ही जेन्युइनली फील सॉरी वो मतलब ईमानदारी से सच्चे रूप से उसे दुख होता है for the cruelty perpetrated on Blanche यानी ब्लांच के साथ जो निष्ठुरता हुई है, निर्दयता हुई है बाय स्टैनले स्टैनले के द्वारा की गई है but he is equally powerless to defy Stanley as does Stella लेकिन वो इतना ही असहाय है स्टैनले का विरोध करने में जितनी कि स्टेला है। यानी स्टेला भी अगर चाहे कि भाई स्टैनले का विरोध करके, अपने पति का विरोध करके अपनी बहन ब्लांच की मदद करे तो नहीं कर सकती। वैसे ही यहाँ हेरोल्ड मिशेल भी अगर चाहे तो वो ब्लांच की मदद नहीं कर सकता क्योंकि वो भी उतना ही पावरलेस है। फिर देखिए एक और character Eunice Hubbell. She is the wife of Steve Hubbell. वो स्टीव हबेल की वाइफ है। The Hubbells own the first floor apartment. तो ये जो हबेल्स हैं, इनके पास फ़र्स्ट फ्लोर वाला अपार्टमेंट है where they live and ground floor apartment tenanted to the Kowalskis. और जो ग्राउंड फ्लोर है वो उसमें किराए पर रहते हैं कोवाल्स्कीज। ठीक है तो ये आपको याद रखना है कि फ़र्स्ट फ्लोर अपार्टमेंट में ये हवेल्स रहते हैं और कोवाल्स्कीज कहाँ रहते हैं? ग्राउंड फ्लोर अपार्टमेंट में रहते हैं। Eunice is a good neighbour Eunice एक अच्छा पड़ोसी है friend and foil to Stella. मतलब फीमेल है अच्छी पड़ोसी है और दोस्त है और फॉइल टू स्टेला। स्टेला के लिए वो एक फॉइल कैरेक्टर है। फॉइल कैरेक्टर मैंने वीडियो अपलोड किया है, आपने पढ़ा होगा कि एक ऐसा कैरेक्टर होता है जिसकी वजह से किसी दूसरे कैरेक्टर की क्वालिटीज़ और भी निखर कर सामने आती हैं। Her relationship with her husband Steve is often more turbulent than that of the Kowalskis. तो आ, हम स्टेला को देखते हैं कि वो तो अपने हस्बैंड की हर बात की हाँ में हाँ में लाती है हमेशा वही करती है जो उसका हस्बैंड चाहता है। लेकिन ये जो है महिला यूनिस उसके रिलेशनशिप अपने पति से इज़ इवन मोर टर्बुलेंट बहुत ज़्यादा टर्बुलेंट मतलब जिसमें झगड़े, लड़ाई झगड़े हैं, वैसे हैं then that of Kowalskis Kowalskis की तुलना में। यानी कोवाल्स्कीज के मामले में यह है कि सिर्फ़ स्टैनले झगड़ा करता है, स्टैनले डांटता है, मारता है, फटकारता है, जो भी करता है अपनी वाइफ को, लेकिन स्टेला बदले में वैसा नहीं करती। है ना, वो अपने पति को आ, का विरोध नहीं करती ना ये नहीं है कि जब तू मुझे मार रहा है तो लेके एक डंडा दे अपने पति में, वैसे ही <laughs> नहीं है और ना ही लड़ती है। लेकिन भैया यूनिस ऐसी नहीं है। She knows the art of keeping her husband tied to herself. उसको पता है कि अपने पति को खूंटे से कैसे बाँध के रखा जाए। She is the one who guides Blanche to her sister Stella's ground floor apartment. वो शी इज़ द वन यही वो महिला है हु गाइड्स जो रास्ता दिखाती है ब्लांश को to her sister Stella's ground floor apartment यानी अपनी ब्लांश को बताती है कि ये तुम्हारी बहन का अपार्टमेंट है ग्राउंड फ्लोर पर। She serves as a confidant to Stella वो एक मतलब कॉन्फिडेंट का मतलब होता है जिससे विश्वास पात्र होता है ना, जिससे हम अपनी बातें शेयर कर लेते हैं तो वो स्टेला की विश्वास पात्र है। And consoles her when Blanche is shuffled to the asylum by Stanley और वो उसको कंसोल करती है, यानी राहत देती है, उसको सांत्वना देती है जब ब्लांश को <clears throat> स्टैनले के द्वारा एसाइलम में भेज दिया जाता है। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर है स्टीव हवेल ऊपर यूनिस हवेल था, अब Steve Hubbell he is the husband of Eunice ये यूनिस का हस्बैंड है, पति है। He is also a friend of Stanley ये भी स्टैनले का फ्रेंड है एंड अ पोकर कंपेनियन और पोकर का साथी है, पोकर खेलते हैं ये लोग। The brow beaten husband of Eunice serves as a foil to Stanley ये ब्रो बीटन एक बड़ा अच्छा सा वर्ड है। ब्रो हमारी आईब्रोज होती है ना, आप गुस्से में होते हैं तो कैसे भौहें चढ़ा लेते हैं, एकदम आँखें निकालते हैं, भौहें ऊपर चढ़ा लेते हैं। तो अब ये काम उसके लिए कौन करता है? उसकी बीवी करती है, आँखें निकाल के डांट के उसको। तो ये ब्रो बीटन हस्बैंड मतलब अपनी बीवी की गुस्से का शिकार पति। Of Eunice serves as a foil to Stanley. वो स्टैनले का फॉइल है। अब स्टैनले तो अपनी बीवी को डरा के रखता है, है ना, मारपीट भी कर देता है। और ये जो स्टीव हबेल है ये बेचारा खुद ब्रो बीटन हस्बैंड है, यानी उसकी बीवी उसको डरा के रखती है। तो ये उस स्टैनले का फॉइल है। फॉइल कैरेक्टर का एक बार वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपने ना देखा हो तो। नेक्स्ट कैरेक्टर है Pablo Gonzalez. He is another poker companion of Stanley. वो एक और साथी है जो पोकर खेलता है स्टैनले के साथ। He forms a foursome and with Stanley, Steve and Mitch. तो इन उसको मिला के ये चार बन जाते हैं, चार खिलाड़ी। All the four are men at the peak of their physical manhood, representing brute strength, power and coarseness. ये चारों आदमी पीक पर हैं, बिल्कुल चोटी पर हैं अपनी फिजिकल मैनहुड के, यानी शारीरिक रूप से जो पुरुषत्व होता है, पौरुष होता है, मर्दानगी होती है, तो वो रिप्रेजेंट करती है, प्रतिनिधित्व करती है ब्रूट स्ट्रेंथ, यानी जानवरों वाली ताकत। जब मनुष्य इस तरीके का होता है ना, ज़्यादा ही मर्दानगी दिखाने लगता है तो वो एक तरीके से जानवर हो जाता है, वो अपनी ताकत दिखाना चाहता है। एंड कोर्सनेस माने अभद्रता, तो जितनी भी अभद्रताएँ दिखाते हैं वो इस तरीके के लोग जो अपने आप को बहुत बड़ा मर्द समझते हैं। फिर है शेप हंटले। ये he is Blanche's image of a wealthy and successful hero. ये ब्लांश की तस्वीर है एक धनी और सक्सेसफुल हीरो की। A modern day knight in shining armour, एक आधुनिक युग का सरदार और जिसके पास चमकते हुए हथियार हैं। He is suppose to hail from Dallas where gold sprouts out of the ground. ऐसा माना जाता है कि वो डेलास से आया है जहाँ के ज़मीन में से सोना उगता है। Blanche desperately then insanely fantasies that he will leave his wife and come to rescue her from the sordidness and misery of her present life. तो ब्लांश बड़ी डेस्परेटली मतलब बड़ी बहुत इच्छा से या निराशा से आप कह सकते हैं, और देन इंसेनली और फिर पागलपन से फैंटेसीज ये कल्पना करती है that he will leave his wife, कि वो अपनी पत्नी को छोड़ देगा, and come to rescue her, और उसको बचाने आएगा फ्रॉम the सॉर्डेडनेस, यानी ये जो गंदगी है, ये जो परेशानियाँ हैं एंड मिजरी कष्ट है ऑफ़ हर प्रेजेंट लाइफ उसकी वर्तमान ज़िंदगी का। To her he symbolises a protected world of wealth wealth and security उसके लिए वो एक प्रतीक है, एक सुरक्षित दुनिया का ऑफ़ वेल्थ यानी धन से भरी हुई एंड सिक्योरिटी और हिफाजत से, सुरक्षा से भरी हुई दुनिया का वो एक सिंबल है। नेक्स्ट कैरेक्टर है अ निग्रो वुमन एक हबशी महिला she is the neighbour of the Kowalski in Elysian Fields वो कोवाल्स्की जो फैमिली है एलिसियन फील्ड्स में रहने वाली उसका उसकी पड़ोसी है। A racially mixed place in the melting pot of New Orleans तो ये जो जगह है, वो रेसली मिक्स्ड है, यानी यहाँ अलग अलग प्रजातियों के लोग रहते हैं। वो एक मेल्टिंग पॉट है मेल्टिंग पॉट जहाँ सारी चीज़ें आकर घुल जाती हैं, मिल जाती हैं न्यू ऑरलियंस में। She is noted for her vulgar humour and hysterical laughter वो जानी जाती है अपने वल्गर ह्यूमर के लिए, यानी वल्गर थोड़ी सी गंदी गंदा तरीके का ह्यूमर होता है, हँसी होती है एंड हिस्टेरिकल लाफ्टर और गला फाड़ फाड़ के हंसने के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है अ ब्लाइंड मैक्सिकन वुमन एक अंधी मैक्सिकन महिला she is selling funeral flowers वो फ्यूनरल फ्लावर्स माने जो शव के ऊपर डेड बॉडी के ऊपर फूल सजाए जाते हैं, वो बेचती है। She is turned away by Blanche वो ब्लांच के द्वारा भगा दी जाती है who by then can not be helped जो उस वक्त उसकी मदद नहीं की जा सकती। She is virtually a stage symbol selling symbols of death the tin funeral flowers तो ये जो महिला है, वो एक सिंबल है, एक प्रतीक है कि वो डेथ का सिंबल बेच रही है। जो फ्लावर्स हैं वो जो बेचती है फ्यूनरल फ्लावर्स वो डेथ के प्रतीक हैं। तो ये जो महिला है, वो एक स्टेज सिंबल के रूप में काम करती है। नेक्स्ट करेक्टर है Mrs Mitchell. She is the mother of Harold Mitchell. तो अभी बात हुई थी ना कि जो मिच है, वो उसके अंदर मदर फिक्सेशन है तो उसकी माँ कौन है? मिसेस मिशेल है हेरोल्ड मिशेल की माँ। She is ailing off stage तो स्टेज पर उनको नहीं दिखाया जाता है, ड्रामा में उनको दिखाया नहीं गया है, लेकिन वो बीमार हैं स्टेज से कहीं अलग। Her doting son takes care of her उसका जो बेटा है, जो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, वो उसकी देखभाल करता है and in return she worries about him और बदले में वो भी उसके लिए चिंतित रहती हैं। नेक्स्ट कैरेक्टर है अ यंग कलेक्टर एक युवा collector he is a newspaper boy वो एक अखबार वाला लड़का है। Collecting subscriptions for the newspaper वो न्यूज़पेपर के सब्सक्रिप्शन इकट्ठे करता है, यानी लोगों से जैसे हम न्यूज़पेपर का सब्सक्रिप्शन देते हैं मतलब पैसे देते हैं फॉर विच ही वर्क्स जिसके लिए वो काम करता है न्यूज़पेपर के लिए। Blanche toys with this boy at the very time she is waiting for Mitch to show up for a date. Blanche इस लड़के के साथ थोड़ा सा खिलवाड़ करती है जब वो मिच का इंतज़ार कर रही होती है एक डेट के लिए। He is an immediate example of Mitch's rumoured fondness for every young males. वो एक उदाहरण है ब्लांच के बारे में, ये अफवाह है कि वो जितने भी लड़कों को देखती है, यंग मेल्स को देखती है, जवान लड़कों को देखती है, तो वो मतलब उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है, तो उसका एक एग्जाम्पल है। फिर यहाँ एक और कैरेक्टर है doctor. A doctor, he is from lunatic asylum, वो मतलब पागल खाने से है। In to which Stanley commits his sister in law Blanche Dubois, जिस पागल खाने को स्टैनले अपनी साली ब्लांच को भेज रहा है। He takes Blanche to the asylum, ये डॉक्टर लेकर जाता है ब्लांच को asylum. He is quick to notice the lady like stature of Blanche and takes her arms gently and conveys her to the asylum. यानी डॉक्टर को समझ में आ जाता है कि ये जो ब्लांच है लेडी लाइक मतलब कि संभ्रांत तरीके की महिला है, एक एरिस्टोक्रेटिक फैमिली को बिलोंग करने वाली महिला है, और उस बड़े विनम्र तरीके से उसकी बाहों को अपने हाथ में लेता है, उसके हाथ को अपने हाथ में लेता है और उसको असाइलम लेके जाता है। He is a foil to the nurse his assistant. वो अपनी नर्स का फॉइल है, यानी जो उसकी असिस्टेंट है नर्स, उसके लिए डॉक्टर यहाँ फॉइल का काम करते हैं। अब यहाँ नर्स का कैरेक्टर देखते हैं। She is the matron who assist the doctor in taking Blanche to the asylum. वो मैट्रन है, मैट्रन मतलब जो देखभाल करती हैं, जैसे कि हमारे गर्ल्स हॉस्टल होते हैं वहाँ भी एक मैट्रन रहती हैं ना, लड़कियों की को कब जा रही हैं कब आ रही हैं डांटने के लिए मैट्रन रहती हैं। तो हम मैं जब इससे पहले आरबीएस कॉलेज का एक गर्ल्स हॉस्टल है तो वहाँ पढ़ाती थी इंजीनियरिंग कॉलेज में, तो वहाँ एक मैट्रन थी, वो भी अच्छे से डांट के रखती थी लड़कियों को। तो ये मैट्रन है जो कि असिस्ट करती है, मदद करती है डॉक्टर की in taking Blanche to the asylum, Blanche को असाइलम ले जाने में। Her rough and brusque manners make Blanche refractory. उसका जो तरीका है बड़ा रफ है, मतलब मैटरन को वैसे भी थोड़ा सा रफ टफ होना होता है, वरना कौन उसकी बात सुनेगा। तो वो इसके साथ ब्लांच के साथ थोड़ा सा रफ बिहेवियर करती हैं और ब्लांच थोड़ा सा उनसे भयभीत सी हो जाती है। She wants to employ force and cow down Blanche but the doctor desist her from doing so. वो ताकत का प्रयोग करके, बल का प्रयोग करके ब्लांच को मतलब झुकाना चाहती है, लेकिन डॉक्टर मना कर देता है कि भाई ऐसा मत करो। He wins the confidence of Blanche quickly. वो जल्दी ही ब्लांच का विश्वास जीत लेता है। The nurse is a foil to the doctor. तो जो नर्स है डॉक्टर का फॉइल कैरेक्टर है।
फॉइल कैरेक्टर बार बार आ रहा है। देखिए जैसे फॉइल क्या होते हैं कि एक, मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, एक फॉइल कैरेक्टर दूसरे कैरेक्टर की खासियतों को और निखारता है। अब जैसे डॉक्टर बड़ा दयालु है और ब्लांच का कॉन्फिडेंस जीत लेता है और फोर्स का प्रयोग नहीं करता, बड़ी विनम्रता से उसका हाथ अपने हाथ में लेता है और उसको असाइलम लेके जाता है। तो वैसे उसकी ये दयालुता इतनी हमको अच्छी नहीं लगेगी, लेकिन जब हम नर्स से तुलना करके इसको देखते हैं तो और ज़्यादा निखर कर सामने आती है उसकी काइंडनेस। तो the nurse is a foil to the doctor and she symbolises institutional brutality. और वो सिंबल है, प्रतीक है कि किस तरीके से इन इंस्टीट्यूशंस में निर्दयता बढ़ती जाती है, मरीजों के साथ, पागल लोगों के साथ जो इंसेन हैं उनके साथ कैसी निर्दयता बढ़ती जाती है, वो इस बात का सिंबल है। फिर नेक्स्ट कैरेक्टर है Alan Gray. He was a sensitive young poet. वो एक संवेदनशील युवा कवि था। ही मैरिड ब्लांच, उसने ब्लांच से शादी की when both of them were very young, जब वो दोनों बहुत जवान थे, सम फोर्टीन ईयर्स एगो, लगभग चौदह साल पहले। ही वॉज अ होमोसेक्सुअल, ये उसकी कमी थी। And when Blanche caught him red handed, और जब ब्लांच ने उसको रंगे हाथों पकड़ लिया, his guilty conscience made him commit suicide horribly. तो उसके अंदर जो गिल्टी कॉन्शियंस था उसको अपराध बोध हुआ और उसने अपनी आत्महत्या कर ली बड़े भयंकर तरीके से। He forms a complex memory for Blanche, तो उसकी जो याद है बड़ी जटिलताएँ लिए हुए है ब्लांच के लिए। One of which she repeatedly slips back in the play. तो ये एक ऐसी याद है जिसको वो बार बार वापस वहीं चली जाती है इस नाटक में, यानी बार बार उसको एलन ग्रे की याद आती है। तो आपको नाम याद रखना है कि एलन ग्रे कौन है। Very short answer type questions में आपसे इन characters में से किसी के भी बारे में पूछा जा सकता है, तो इनके नाम याद रखने हैं। फिर एक और कैरेक्टर है Graves. He is the high school superintendent in Laurel where Blanche worked as an English teacher. तो वो हाई स्कूल सुपरिंटेंडेंट है लॉरेल में, जहाँ पर ब्लांच एक इंग्लिश टीचर के रूप में काम करती थी। तो लॉरेल जगह को भी आपको याद रखना है कि ग्रे ये जो ब्लांच है इंग्लिश टीचर के रूप में कहाँ काम करती थी। ही फायर्ड, यानी उसने डिसमिस कर दिया ब्लांच को फ्रॉम his staff, अपने स्टाफ से, following her alleged improprieties with a seventeen year old boy student of hers in the school. के उसकी मतलब एक सत्रह साल के लड़के से स्कूल में मतलब पढ़ने वाले अपने ही स्टूडेंट्स के साथ गलत संबंध थे, तो इस इल्ज़ाम के तहत उसको डिसमिस कर दिया। मतलब यूरोपियन कल्चर भैया, मतलब बच्चे अपने बेटे के समान होते हैं, ऐसे कैसे हो सकता है किसी का अपने स्टूडेंट के साथ <laughs> रिलेशन, लेकिन भैया यूरोपियन कल्चर में कुछ भी पॉसिबल है। Uh, फिर है next character Mac. He is one of the one of Stanley's lower class bowling friends. और जो मैक है वो स्टैनले का एक निम्न स्तर का बॉलिंग फ्रेंड है, यानी दोस्त है, उसके साथ खेलता है। फिर है Kefauver he is a merchant in Laurel वो लॉरेल में एक व्यापारी है। He verifies for Mitch the rumours about Blanche's disreputable past in Laurel तो यही वो व्यक्ति है जो मिच के लिए वेरीफाई करता है, यानी मतलब बताता है कि विटनेस के रूप में काम करता है, गवाही देता है कि जो र्यूमर्स हैं, जो अफवाहें हैं ब्लांच के बारे में लॉरेल में आ, उसका अतीत क्या रहा है तो यही वेरीफाई करता है उसको। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि मिच के लिए कौन उसकी र्यूमर्स को, जो उसके बारे में गलत अफवाहें हैं उसको कौन वेरीफाई करता है, तो इसका नाम भी आपको याद रखना है, स्पेलिंग बड़ी टफ है इसकी। फिर है Shaw he is Stanley and Mitch's informant about Blanche's reputation in Laurel. तो ये खबरी है किसके लिए, स्टैनले और मिच को ये खबर देता है कि ब्लांच का रेप्यूटेशन क्या रही है लॉरेल में, जो उसको निकाला गया, उसकी काम से निकाला गया, जॉब से निकाला गया, तो क्यों निकाला गया है, ये इस बात की खबर देता है। यानी ये मैडम ऐसी रही हैं पास्ट में, इनके ये रिलेशन रहे हैं, तो ये खबर देता है। तो ये हैं सारे characters. मैं तो सोच रही थी कि इसी में शामिल कर दूं places के नाम भी और games के नाम भी, कि अलग से वीडियो बनाया जाए। चलिए देखते हैं। चलिए places को भी इसी में शामिल कर लेते हैं। अगले वीडियो में मैं समरी और क्वेश्चंस कर दूंगी, ठीक है। तो जो जो places यहाँ पर डिस्क्राइब किए गए हैं, ये जो ड्रामा है, तो सबसे पहला जो प्लेस है Elysian Fields. This is the name of the street in the city of New Orleans. ये उस गली का नाम है, न्यू ऑरलियंस शहर की गली का नाम है Elysian Fields, which runs between L and N railway track and the river, जो कि L and N railway track है और जो नदी है उनके बीच में है। This section is a poor one. ये जो भाग है ये थोड़ा सा गरीब तबके का है। It is here Stanley Kowalski and his wife Stella Kowalski live. तो यहीं पर स्टैनले कोवाल्स्की और उसकी पत्नी स्टेला कोवाल्स्की रहते हैं। On two room ground floor, दो कमरे का उनके पोर्शन है ग्राउंड फ्लोर पर, of a two storey corner building, दो मंजिला मकान है कॉर्नर का, कोने का। According to Greek myth the Elysian Fields was a paradise. अब ये भी आपको याद रखना है कि एलिसियन फील्ड्स एक यूनानी माइथोलॉजी में जो पौराणिक कथाएं हैं यूनान की, उनके अनुसार एलिसियन फील्ड एक पैराडाइज है, एक स्वर्ग है टू विच जिसमें के वॉरियर हीरोज जो युद्ध में लड़ने वाले योद्धा हैं और जो बहादुर योद्धा होते हैं, जो युद्ध में लड़ते हुए मारे जाते हैं ट्रेवल्ड आफ्टर डेथ तो युद्ध में जो शहीद होते हैं, वो वहीं जाते हैं एलिशियन फील्ड्स में। But in the play Elysian Fields is a place similar to hell लेकिन इस नाटक में जो एलिशियन फ़ील्ड है, वो तो बिल्कुल नर्क जैसी जगह है। Rather than a blessed and happy place for Blanche and Blanche Dubois बजाय एक ब्लेसेड माने दैवीय और हैप्पी माने खुशहाली से भरी हुई जगह के, जैसा कि एलिसियन फ़ील्ड का मतलब होता है एक ब्लेसेड प्लेस, एक ऐसी जगह जहाँ पर खुशहाली ही खुशहाली हो दैवीय जगह हो, डिवाइन जगह हो, लेकिन ये तो एकदम से नर्क जैसी जगह है ब्लांश के लिए। तो ये एक आयरनी का एग्जाम्पल है है ना? जो एलिसियन फ़ील्ड नाम है इस जगह का, है देखने में नर्क जैसी और ख़ासकर जो ब्लांश है उसके लिए तो बिल्कुल ही नर्क साबित होती है। तो ये आयरनी का एक, एक एग्जाम्पल है कि नाम जैसे कहते हैं ना आँख के अंधे नाम नयन सुख, तो नाम तो एलिसियन फ़ील्ड है जो कि पैराडाइज, जिसका मतलब होता है पैराडाइज स्वर्ग, और जगह बिल्कुल नर्क जैसी है। और नोट आपको ये रखना है, याद रखना है, ध्यान में रखना है कि द एंटायर एक्शन, ये जो पूरा एक्शन होता है of Street Car Named Desire, ये जो नाटक है इसका, takes place at Kowalski flat in Elysian Fields. तो एलिशियन फ़ील्ड में जो कोवाल्स्की परिवार का फ्लैट है वहीं पर ये पूरा ड्रामा होता है। The other places are simply mentioned, बाकी की जो जगह हैं वो केवल उनको मेंशन किया गया है to link the past and present of Blanche, Blanche के अतीत को और वर्तमान को जोड़ने के लिए the chief protagonist of the play, जो कि इस नाटक की मुख्य पात्र है। तो यहाँ भी एक तरीके से यूनिटी ऑफ प्लेस को फॉलो किया गया है। जैसे द प्राइस में मैंने आपको बताया था, वहाँ सारी यूनिटीज को फॉलो किया गया है, the unity of place, the unity of time and the unity of action. तो यहाँ आप देख रहे हैं कि ये भी यूनिटी ऑफ प्लेस को यहाँ फॉलो किया गया है। फिर बेलेरीव एक जगह है बेलेरीव, जिसके बारे में जिक्र होता है लेकिन वो स्टेज पर नहीं दिखाई गई है। It is the ancestral plantation of Dubois family. तो ये एक एंसेस्ट्रल मतलब जो अपने पूर्वजों से विरासत में मिली हुई, आप बगीचा कह सकते हैं ऑफ ड्यूबॉय फैमिली का, in the state of Mississippi. Mississippi state में ये भी आपको याद रखना है कि बेलेरीव कहाँ है। Blanche and Stella were born and bred up there. तो ब्रेड अप की जगह आप चाहें तो ब्रॉट अप भी कर सकते हैं। ब्लांश और स्टेला दोनों बहनें वहीं पैदा हुई थी बेलेरीव में और वहीं पर उनका पालन पोषण हुआ था। This rich estate was lost by Blanche. ये मतलब जो समृद्ध है एस्टेट है वो हाथ से चली गई ब्लांश के, owing to the epic fornication of the of elders coupled with the dogging sickness and death of its members. मतलब एपिक मतलब लार्ज स्केल पे फॉर्निकेशन होता है एडुल्टरी होती है, व्यभिचारी मतलब बदचलनी आप कह सकते हैं। ऑफ़ एल्डर कप एल्डर्स यानी बड़े लोगों की, का जो व्यभिचार है उसकी वजह से coupled with the dogging sickness and death of its members यानी बीमारी और मौत इस परिवार के लोगों की हो गई और वो लोग व्यभिचारी भी थे तो इस वजह से ये क्या है, हाथ से निकल जाता है। It is the loss of Bellerive, of her husband, of her job and reputation makes Blanche seek refuge in Elysian Fields. यानी ये जो लॉस हुआ, सब कुछ हाथ से निकल गया ब्लांच के, बेलारीव हाथ से निकल गया, हस्बैंड हाथ से निकल गया, नौकरी हाथ से निकल गई, रेप्यूटेशन चली गई उसकी, इन सब के नुकसान की वजह से ब्लांच आती है, एलिशियन फ़ील्ड आती है, मतलब शरण लेने के लिए, राहत पाने के लिए, with the disastrous and tragic consequences, और उसका यहाँ आना उसके लिए बड़ा भयानक साबित होता है, उसके परिणाम बड़े भयंकर होते हैं। तो ये जो बेलारीव है उसका मतलब होता है ब्यूटीफुल ड्रीम, और उसका चला जाना, Bellerive symbolises the dissolution of beautiful dream, जैसे कि एक खूबसूरत सपना टूट गया हो, क्योंकि इसका मतलब ही ये होता है बेलारीव का। It is a symbol of the faded grandeur of the south, तो जो दक्षिण का वैभव है, ग्रैंड्योर है, वो फेड हो गया, ख़त्म हो गया, ये उसका सिंबल है। इसके बाद जो नेक्स्ट प्लेस है Laurel. It was the town, ये वही कस्बा था वेयर ब्लांच वॉज वर्किंग, जहाँ ब्लांच काम कर रही थी एज एन इंग्लिश टीचर, एक इंग्लिश टीचर के रूप में इन अ स्कूल, एक स्कूल में, अंटिल she was dismiss, जब तक कि उसको बर्खास्त नहीं कर दिया गया, for the alleged seduction of a young boy student of hers. उसके पे ये आरोप लगा कि उसने अपने एक स्टूडेंट के साथ उसके रिलेशंस हैं। It was then she was driven to the necessity of seeking shelter. तो अब जॉब छूट जाने के बाद ये आवश्यकता महसूस हुई उसको, कहीं जाने की मजबूरी उसके सामने पैदा हुई, टू सीक शेल्टर माने शरण लेने की, under the roof of her sister Stella, अपनी बहन स्टेला की छत के नीचे, एंड ब्रदर इन लॉ और अपने जीजा स्टैनले कोवाल्स्की। तो इन दोनों के घर जाने की उसको ज़रूरत पड़ी इस जॉब को छूटने के बाद। इट इज़ द टाउन, ये वो कस्बा है, फ्रॉम वेयर, जहाँ से स्टेनले एंड मिच वेरीफाई, जहाँ जाकर स्टैनले और मिच वेरीफाई करते हैं द र्यूमर्स, इन अफवाहों को, अबाउट ब्लांच, ब्लांच के बारे में, through their contacts Shaw and Kefauver residing there. तो ये कांटेक्ट करते हैं, इन लोगों से संपर्क करते हैं शॉ और की फेवर से, जो कि वहीं पर रहते हैं लॉरेल में, और फिर इन अफवाहों को वेरीफाई करते हैं कि भाई ये सच हैं कि नहीं। तो यही लोग बताते हैं कि ये अफवाहें हैं इसके बारे में यहाँ पर।
The Flamingo and the Tarantula Arms, names of hotels in Laurels where Blanche used to have her one night stands with her customers for gain. ये तो कुछ ज़्यादा ही बदमाश रही हैं भैया। ये उन होटलों के नाम हैं जहाँ पर ब्लांस अपना वन नाइट स्टैंड किया करती थी अपने फ़ायदे के लिए। The Four Deuces, it is the name of perhaps a fleecing bar in Elysian Fields frequented by Stanley, Stella, Steve and Eunice. तो ये एक फ्लीसिंग बार का नाम है जो कि एलिसियन फील्ड्स में है और जिसमें अक्सर ये लोग स्टैनले, स्टेला, स्टीव और यूनिस जाया करते हैं। फ्लीस का मतलब होता है भेड़ की जो ऊन काटी जाती है, भेड़ की स्किन के ऊपर से ऊन काटी जाती है, उसको फ्लीसिंग बोलते हैं। फिर यहाँ पर कुछ गेम्स के नाम हैं जिनका जिक्र आया है इस ड्रामा में, तो ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं, इनके बारे में सवाल आ सकता है। Very short answer type questions या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में आपसे पूछा जा सकता है। A note on bowling and poker games, तो ये देखते हैं। Bowling an indoor game in which a large heavy ball is rolled along a wooden track in an attempt to knock down bottle shaped wooden objects. तो आपने देखा होगा या आप में से कुछ लोग खेलते भी होंगे, तो एक बड़ी सी बॉल होती है और बॉटल शेप की लकड़ी के बने हुए होते हैं, तो उनको गिराने के लिए उस बड़ी सी बॉल को फेंका जाता है। फिर है poker game, American card game for two or more persons. ये एक अमेरिका का ताश का खेल है दो या दो से ज़्यादा लोगों के लिए। It is played with a full pack of cards, तो ताश की पूरी गड्डी के साथ इसको खेला जाता है। Generally including the joker in which the winner is determined by the value of the combination he holds. तो जिसमें जोकर शामिल होता है और जो विनर है वो निश्चित किया जाता है कि उसके पास किस कॉम्बिनेशन के पत्ते आए हैं, उनकी वैल्यू क्या है। It is played with each player holding five cards. ये खेला जाता है, हर खिलाड़ी के हाथ में पांच ताश के पत्ते होते हैं। The combination is rising in order of value. जो कॉम्बिनेशन होता है वो राइजिंग ऑर्डर में होता है, जो कीमत होती है ताश के पत्तों की। Pair three straight five in consecutive number, flush five all of one suit. This game is played for money. तो ये इस प्रकार का ताश का गेम है और जो कि पैसों के लिए खेला जाता है। Stud poker is one variety of poker played with seven cards each. Stud poker एक तरीके का गेम है पोकर का, स्टड पोकर जो है वो पाँच, उसमें सात कार्ड होते हैं, है ना? इसमें पोकर में पाँच कार्ड होते हैं और स्टड पोकर में सात कार्ड होते हैं। फिर है a note on the epigraph to Street Car Named Desire. अच्छा इसमें एक epigraph भी है। The epigraph for the printed version of Street Car Named Desire is from Hart Crane's poem The Broken Tower. तो अब आपको ये भी याद रखना है कि जो epigraph है इस नाटक का वो कहाँ से लिया गया है। हार्ट क्रेन की कविता है The Broken Tower. And so it was I entered the broken world to trace the visionary companion of love, its voice an instant in the wind, I know not whither hurled, but not for long to hold each desperate choice. तो अगर इसका मीनिंग देखें तो क्या निकलता है, देखिए कोशिश करते हैं। And so it was I entered, और ऐसा हुआ कि मैंने प्रवेश किया द ब्रोकन वर्ल्ड, उस बिखरे हुए टूटे हुए संसार में, to trace the visionary company, to trace माने ढूँढने के लिए, खोजने के लिए, तलाश करने के लिए, विजनरी माने सपनों वाला, कंपनी साथी, ऑफ लव मोहब्बत का, इट्स वॉइस इसकी आवाज़, इन एन इंस्टेंट एक झटके में, एक पल में, इन द विंड हवा में, I know not मुझे नहीं मालूम, विदर हर्ड किधर से घूम कर आई, किधर से फेंकी गई, किधर से निकाली गई, बट नॉट फॉर लॉन्ग लेकिन लंबे समय तक नहीं, to hold each desperate choice, to hold माने पकड़ा जा सका, ईच माने प्रत्येक, डेस्परेट चॉइस जो कि डेस्परेट होता है जब कोई बहुत जल्दी, बहुत तेज़ी होती है, बहुत इच्छा होती है किसी काम को करने की, तो वो ऐसी चॉइस, तो मतलब बहुत देर तक ऐसी इच्छा को नहीं पकड़ा जा सका। मतलब टूटा फूटा सा ए, मतलब मीनिंग है, और क्योंकि भाई ब्रोकन वर्ल्ड में किसी ने प्रवेश किया है तो टूटा फूटा ही होगा, है ना। एक तरीके से ये सिंबॉलिक है, जो ब्लांश है वो थोड़ी राहत पाने के लिए आई, नौकरी उसकी छूट गई। अब भाई जैसा कैरेक्टर उसका दिखाया गया है उस हाल में तो इंडिया में तो और भी जीना मुश्किल हो जाता। आ, कम से कम ये जो सोसाइटी दिखाई गई है वो अमेरिका की सोसाइटी है जहाँ के आ, इन सब बातों को इतना नॉर्मली ले लिया जाता है और मतलब वहाँ लोगों का व्यू पॉइंट अलग होता है। यहाँ तो भैया अगर ऐसा होता तो उसका जीना मुहाल हो जाता। तो टूटा फूटा संसार उसका, वो वहाँ से आई, नौकरी छूट गई, पति ने सुसाइड कर ली और जो बेलरीव था, उनका हेरिडिटरी प्रॉपर्टी थी, वो भी बिक गई। और एक राहत पाने के लिए यहाँ एलिसियन फ़ील्ड आई। एलिसियन फ़ील्ड जो कि एक स्वर्ग का सिंबल है तो उसे लगा कि मैं एलिसियन फ़ील्ड जा रही हूँ, यहाँ इस नर्क से जा रही हूँ, उस स्वर्ग में वहाँ जाके राहत मिलेगी। और वहाँ जाके तो आप जानते ही हैं कि उसके साथ उसके जीजा ने ही ज़्यादती कर दी और फिर उसको मेंटल हॉस्पिटल जाना पड़ा, पागल खाने जाना पड़ा। तो आ, मतलब बाहर में सीरा कहीं नहीं है <laughs> हमारे यहाँ कहा जाता है। तो आ, मतलब कुछ तो उसके भाई काम ऐसे रहे हैं, कुछ दुनिया है भी ऐसी कि भाई यही सब होता रहता है। तो ये भी जो लाइंस हैं वो सिंबॉलिकल हैं, है ना। टूटे हुए संसार में मैंने प्रवेश किया और सपनों के साथी से मिलने के लिए उसकी आवाज़ आई, एक पल के लिए आई और फिर कहाँ गायब हो गई, है ना। उसको लंबे समय तक पकड़ा नहीं जा सका। जैसे उसको मिच मिला, मिशेल मिला ना, आ, कुछ पल के लिए तो उसको उम्मीद लगी कि अब मैं इससे शादी कर लूँगी, लेकिन मिशेल तो बस उसके साथ फिज़िकल रिलेशन बनाना चाहता था, शादी नहीं करना चाहता था। तो ये भी उसका एक सपना था, सपना ही रह गया। आ, तो ये बहुत आ, इसकी जो epigraph है वो सिंबॉलिकल है। It serves to introduce the major themes of the play. ये जो epigraph है ये काम आता है, उसकी जो मुख्य थीम्स हैं, विषय वस्तु हैं, उनका परिचय कराता है नाटक की थ्रू इट्स सिंबॉलिक इमेजेस। इसकी जो प्रतीकात्मक इमेजेस हैं, तस्वीरें हैं ऑफ द ब्रोकन वर्ल्ड, टूटे हुए संसार की। The visionary company of love, visionary माने सपनों वाला साथी प्रेम का। An instant in the wind, एक पल हवा में। ईच डेस्परेट चॉइस, और जो हर एकदम तेज़ी से निराशा से भरी हुई चॉइस है, मतलब पसंद है। Through the language of its this excerpt, यानी ये जो एक्सर्प्ट मतलब होता है कोटेशन, तो इस कोटेशन की जो भाषा है उसके माध्यम से अ मूड इज़ एस्टेब्लिश्ड, एक मूड क्रिएट किया जाता है, एक भावावस्था पैदा की जाती है। And a tone of serious intent is evoked, और एक टोन यहाँ, एक लहजा यहाँ पर सीरियस माने गंभीर इरादे का यहाँ पैदा किया जाता है। It also has the tone of an autobiography, इसमें एक ऑटोबायोग्राफी का यानी आत्मकथा का भी लहजा है। It suggest a personal witness entering a world very like the play's Elysian Fields. It suggest, ऐसा लगता है इसको पढ़कर कि अ पर्सनल विटनेस, एक व्यक्तिगत गवाह एंटरिंग प्रवेश कर रहा है अ वर्ल्ड, एक दुनिया में, वेरी लाइक जो बिल्कुल समान है द प्लेज एलिसियन फील्ड्स, इस नाटक के एलिसियन फील्ड्स की, विद इट्स डेस्परेशन, यानी उसके अंदर जो निराशा है, निराशा के साथ।
इट्स फेडिंग होप्स इसकी ख़त्म होती उम्मीदों के साथ and its grotesque abnormalities of language और यहाँ जो विद्रूपताएँ हैं एबनॉर्मलिटीज़ मतलब नॉर्मल तो सामान्य होता है और एबनॉर्मल गैर सामान्य होता है और ग्रोटेस्क माने डिफॉर्म्ड डिफॉर्मिटीज़ हैं भाषा की। पर्सनल रिलेशनशिप्स एंड वैल्यूज़ और न सिर्फ़ भाषा की डिफॉर्मिटीज़ हैं, बल्कि पर्सनल रिलेशंस जो हैं, व्यक्तिगत संबंध हैं लोगों के, वो भी टूटे फूटे हैं वैल्यूज़ हैं। वैल्यूज़ के नाम पे तो कुछ है ही नहीं यहाँ, है ना? कोई ना किसी के साथ लॉयल्टीज़ है, ना मतलब वैल्यूज़ के नाम पे तो ज़ीरो है। तो ये सब ऐसा संसार है टूटा फूटा। Hart Crane is an interesting choice Hart Crane की जो कविता है वो एक अच्छी चॉइस है यहाँ epigraph के लिए ली गई है। सिंस क्योंकि he like Alan the young husband of Blanche वो एलन की तरह जो कि ब्लांस का हस्बैंड था in the street car Street Car Named Desire इस नाटक में कमिटेड सुसाइड तो हार्ट क्रेन ने भी आत्महत्या की थी। In 1932 while returning home from Mexico 1932 में घर लौटते वक्त मैक्सिको से after a futile attempt to write an epic poem जब उसने एक बेकार की कोशिश की, एक एपिक लिखने की, महाकाव्य लिखने की Crane jumped from a passenger ship and drowned तो क्रेन एक शिप में से, पैसेंजर यात्री जहाज़ में से कूद पड़ा और डूब गया। Williams use of Crane's poem अब Tennessee Williams ने यहाँ पर ये प्रयोग किया है क्रेन की पोएम का। May also suggest a deep connection तो यहाँ एक डीप गहरा संबंध है at least in Williams mind कम से कम विलियम्स के Tennessee Williams जो के ऑथर हैं इसके तो कम से कम उनके दिमाग में एक गहरा संबंध है between Crane and himself Crane और उनके खुद के बीच में। Williams had gone to Mexico to revive his creativity and there produce the Poker Night ये Tennessee Williams मैक्सिको गए थे अपनी क्रिएटिविटी को रिवाइव करने के लिए, पुनर्जीवित करने के लिए, और वहाँ उन्होंने पोकर नाइट लिखा which later became Street Car जो कि बाद में स्ट्रीट कार नाम से आया सामने। Crane's life long anguish as an alcoholic and homosexual may also have drawn Williams sympathy तो क्रेन भी इसी टाइप के व्यक्ति थे एल्कोहलिक थे, यानी दारूबाज थे और मतलब अपने सेम जेंडर के प्रति अट्रैक्टेड थे। तो इस वजह से भी Tennessee Williams की सिंपैथी उनके साथ है। ये बड़ी आम सी चीज़ है, नॉर्मल सी चीज़ है वहाँ पर।
कि इस तरीके के एबनॉर्मल रिलेशंस वहाँ पर बहुत हैं और वो कल्चर है उनकी यहाँ पर। चलिए हम क्या आगे बढ़ते हैं। The epigraph to the play draws our attention तो इस नाटक का ये जो epigraph है ये हमारा ध्यान खींचता है टू टू ब्रोकन वर्ल्ड्स, दो टूटे हुई संसारों की तरफ। In the case of the this play, अगर इस नाटक की बात करें, बेलेरीव एंड एलिसियन फील्ड्स, तो दो संसार टूटे हुए हैं यहाँ पर। बेलेरीव जो कि इन लोगों के हाथ से निकल गया, बिक गया, और एलिसियन फील्ड जहाँ पर ये लोग रहते हैं वो भी एक नर्क जैसी जगह है। The epigraph also draws our attention, और ये epigraph हमारा ध्यान खींचता है to the vision of life, जीवन के दृष्टिकोण की ओर, एज मेकिंग डेस्परेट चॉइसेस, कि हम बहुत जल्दबाजी में पसंद कर लेते हैं चीज़ों को। जैसे कि ब्लांच ने जो शादी कर ली, जल्दबाजी में शादी कर ली, या फिर स्टेला ने भी जो शादी कर ली है वो डेस्परेट चॉइस है, जल्दबाजी में शादी कर ली है। हमारे यहाँ भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे लड़के लड़कियाँ घर से भाग जाते हैं और ली लव मैरिज कर ली, थोड़े दिन बाद फिर लड़ते हुए वापस आते हैं और थाने पहुँचते हैं कि भैया हमें इनके साथ नहीं रहना है। तो ये डेस्परेट चॉइसेस हैं, जल्दबाजी में की हुए चुनाव हैं। दस the epigraph introduces, इस प्रकार ये epigraph हमारा परिचय करवाता है Williams theme of the soul's quest. Tennessee William की जो थीम है, विषय वस्तु है ऑफ the souls quest, यानी हमारी जो आत्मा है वो किसी तलाश में रहती है फॉर आइडियल लव, आदर्श प्रेम की। In the broken world of actuality, जो वास्तविकता का टूटा हुआ संसार है उसमें हम आदर्श प्रेम की तलाश में हमेशा रहते हैं। Both the broken worlds which Williams compares and contrast in the play have attractive and promising names. यानी दोनों टूटे हुए संसार जो कि Tennessee Williams ने यहाँ तुलना की है और कंट्रास्ट यानी विरोधाभास स्थापित किया है इस नाटक में, have attractive and promising names, उनके नाम बड़े आकर्षक हैं और प्रॉमिसिंग माने होता है संभावनाओं से भरा हुआ, फुल ऑफ पॉसिबिलिटीज, तो ऐसे नाम हैं। But neither of the worlds fulfils Blanche's dreams, लेकिन इनमें से कोई भी संसार ब्लांच के सपनों को पूरा नहीं करता, of the ideal and of romantic love. तो वो जो एक आदर्श और एक रोमांटिक कल्पनाओं से भरा हुआ प्यार चाहती है, उनमें उसका कोई, उसका ये प्यार, उसकी ये तलाश किसी भी संसार में पूरी नहीं होती। Williams use of the epigraph, Tennessee Williams ने जो प्रयोग किया है epigraph को in the street car, street car में, is therefore complex, इसलिए बड़ा जटिल है। It calls attention, ये ध्यान खींचता है as much to the poet, मतलब इस के कवि की ओर भी who wrote the lines उसने जिसने कि ये पंक्तियाँ लिखी as to the message it contains और साथ ही इसमें जो मैसेज है उसकी तरफ़ भी हमारा ध्यान खिंचता है। It also has the tauntness of themes यानी इसकी जो विषय वस्तु है उसमें टॉन्ट है एक आ, मतलब एक तरीके से सटायर है एंड सिंबॉलिक लैंग्वेज और ये प्रतीकात्मक भाषा है दैट विलियम्स हिमसेल्फ यूजेस जो विलियम्स ने खुद प्रयोग की है। यानी एक तरफ़ तो जो अमेरिकन सोसाइटी है वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है बहुत ज़्यादा विकसित है मतलब टेक्नोलॉजिकली आप देखिए और डॉलर तो आ, सबसे ऊपर है तो मतलब लेकिन उनका रियल रियलिटी देखिए उनकी सोसाइटी देखिए कितनी बिखरी हुई कितनी टूटी हुई है। तो ये कंट्रास्ट वहाँ पर दिखाया गया है। It gives a foretaste of the major ideas in street car तो it gives यानी ये जो epigraph है, ये एक फोर स्टेट माने फोर अच्छा स्टेट नहीं फोर टेस्ट है। पहले से हमको जरा सा चखा देता है कि इस नाटक की जो Street Car Named Desire है इसकी मेजर आइडियाज़ क्या होंगे? यानी इसके जो मुख्य विषय वस्तु क्या होगी, इसका हमें थोड़ा सा स्वाद चखने को मिल जाता है। And their method of construction और वो किस तरीके से उन थीम्स को, उन आइडियाज़ को कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, किस तरीके से यहाँ नाटक में दिखाया जाएगा, ये हमें थोड़ा सा चखने को मिल जाता है जब हम epigraph पढ़ते हैं। तो ठीक है बच्चों ये हम, हमें लगता है कि इतना काफ़ी है इसमें और एक वीडियो मैं और बनाऊँगी जिसमें कि इसकी समरी और आपको दूँगी कुछ क्वेश्चंस। ये आप अच्छे से याद कर लीजिएगा सारे characters के नाम और games के बारे में और epigraph के बारे में। epigraph पे भी अलग से क्वेश्चन आ सकता है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के write a note on the epigraph of the Street Car Named Desire. तो ये इतना बड़ा नोट है, ये पूरा epigraph पर ही कंसंट्रेटेड था, तो और epigraph भी आपने देख ही लिया, तो उसको आपको ऐसे ही कोट करके और उसके बारे में ये लिख देना है कि ये हमको एक फोर टेस्ट देता है, एक तरीके से प्रेडिक्शन कर देता है और हमको आइडिया लग जाता है, एक अंदाज़ा लग जाता है, गैस लग जाता है कि इस ड्रामा में क्या होने वाला है। ठीक है, वीडियो पहले ही बड़ा हो गया और अब मैं यहीं ख़त्म करूँगी। आप अगले वीडियो के इंतज़ार में रहिएगा। अब मैं भी क्या बोल रही हूँ क्योंकि मैं बहुत जल्दी में हूँ और मैं ये वीडियो ख़त्म करने वाली हूँ। ठीक है, धन्यवाद।